7th question में हमें 6th question का opposite दिया हुल्टा है उसमें हमें set builder से interval में change करना था इसमें interval दिया है उसको set builder में लिखना है देखिए इसमें क्या लिखना है हमें राइट दर फोलोईंग इंटरवल्स इंसेट builder form फर्स्ट है minus 3,0 minus 3,0 अब आपको ये बताया था कि जहाँ c bracket हो इसका मतलब वहाँ equal to का sign नहीं है और जहाँ दूसरी bracket हो ये वाली वहाँ equal to का लगेगा तो इसमें ये चीज़ तो हम लिखे लिखेंगे क्या है इसका set builder form क्या आ जाएगी ये चीज़ आपने लिखनी है पहले और फिर क्या लखेंगे minus 3 x,0 अब अगर यहाँ bracket हमारी दूसरी होती हम यहाँ equal to का sign लगा देते यहाँ होती तो यहाँ लगा देते otherwise ऐसे ही छोड़ना है तो यहाँ हमारे दोनों में नहीं है तो ऐसी छोड़ देंगे इसको second part है 6,12 इसको कैसे लिखेंगे x यह part हमारा same है अब इसमें दोनों तरफ देखी यह वाली bracket है तो दोनों तरफ equal to का भी sign आएगा 6,x,12 अब दोनों तरफ bracket थी न तो हम यहाँ दोनों में यह sign लगा देंगे third part पर आते हैं third part है 6,12 यहाँ C bracket है and 12 तो इसमें हमारा यह चीज portion वही है यहाँ आ जाएगा this, this and यह अब यहाँ पर bracket है 12 के पास 12 के पास तो यहाँ लगा देंगे fourth part minus 23,5 यह part same यहाँ हम लिखेंगा minus 23 x,5 तो यहाँ पर minus 23 की side में हमारी दूसरी bracket है तो यहाँ sign आ जाएगा equal to का यहाँ नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पर C bracket है तो यह हमारा question number 7 भी यहाँ complete हो जाता है यहाँ यहाँ पर यहाँ यहाँ जाएगा यहाँ झाएगा झाल झाल